अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बच्चों चैप्टर नंबर टू में 2.2 और 2.3 तो हमने कवर की हुई है, उनके टॉपिक्स भी हमने देखे हुए हैं। 2.1 हमने कवर नहीं की थी, उनके टॉपिक्स भी नहीं देखे थे। और दूसरी एक और बात यह है कि मैंने आप लोगों को बोला था कि chapter 2 में जो 2.1 है वो हम उस वक्त करेंगे जब चैप्टर 5 हमने कर लिया होगा, क्योंकि चैप्टर 5 में जो टॉपिक्स हैं वही आपको 2.1 के टॉपिक्स में नज़र आएंगे। तो टॉपिक बेसिकली है क्या, प्रॉपर्टीज़ हैं। अब ये वीडियो आपने उस वक्त देखनी है जब आपने चैप्टर 5 की थ्योरी समझ ली हो सही तरीके से। चैप्टर 5 की जो शुरू की तीन वीडियोज़ हैं या एटलीस्ट शुरू की दो वीडियोज़ जो मेरी अपलोड हैं वो आपको पता होना चाहिए, तब आप ये आसानी से सॉल्व कर लोगे। तो 2.1 में देखो, सबसे पहले तो बेसिक सी बात थी तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ था नंबर्स किस नंबर्स क्या होते हैं, हिस्ट्री बताई थी, फिर रैशनल और इरेशनल में फ़र्क बताया था। chapter 2 में ये तो मैंने ऑलरेडी कवर करवाया हुआ था। ये पोर्शन है रियल नंबर सिस्टम का। तो बेसिकली बच्चों पांच किस्म की प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक होती है क्लोजर, एसोसिएटिव, कम्यूटेटिव, आइडेंटिटी और इनवर्स, और एक आखिर में आप पढ़ोगे छठी भी डिस्ट्रीब्यूटिव। तो ये जो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि दो ऑपरेशन आप डिस्कस करते हो, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन। तो ये बेसिकली शुरू में दस इन्होंने प्रॉपर्टी डिस्कस की हुई है, ये पांच, लेकिन पांच एडिशन के लिए हैं, पांच मल्टीप्लिकेशन के लिए हैं, तो टोटल दस की हुई है। जैसे हमने वहां पे क्लोजर लॉ पढ़ा था, क्लोजर लॉ क्या था कि अगर आपने ए और बी ये दो कोई नंबर उठाए रियल नंबर में से, और अगर आप उनको आपस में ऑपरेट करवाओ, आप विद रिस्पेक्ट टू एडिशन बात कर रहे हैं, तो जब आप उनको ऐड करते हो तो जो रिजल्ट है वो भी रियल नंबर से बिलोंग करता है। ये जो प्रॉपर्टी है इसको आप क्लोजर कहते हो, जो आपने चैप्टर फाइव में भी पढ़ी है। दूसरी प्रॉपर्टी एसोसिएटिव होती है जिसमें ऑर्डर मैटर नहीं करता किस ऑर्डर में आप सॉल्व कर रहे हो। पहले आप ए और बी को ऐड करो और जो रिजल्ट है उसको सी में ऐड करो, ये बराबर है कि पहले आप बी और सी को ऐड करो और जो रिजल्ट है उसको ए में ऐड करो, ये दोनों चीज़ें बराबर होती हैं। फिर कम्यूटेटिव ये होता है कि आप ए प्लस बी करो या बी प्लस ए करो, ये बराबर होता है। तो रियल नंबर जो है वो कम्यूटेटिव लॉ को भी सेटिस्फाई कर रहे होते हैं। इसी तरह आइडेंटिटी का कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को दिया था कि आइडेंटिटी बेसिकली एक ऐसा नंबर होता है जब आप उसको किसी भी नंबर से ऑपरेट करवाते हो तो वो उसको चेंज नहीं करता, कोई फर्क पैदा नहीं होता। तो विद रिस्पेक्ट टू एडिशन जो है वो आइडेंटिटी जीरो है, तो जीरो भी रियल नंबर में मौजूद है। ये जो सिंबल है ना उल्टा, इसको देयर एग्जिस्ट कहते हैं। तो there exist zero which belong to real number, कि जीरो जो है वो रियल नंबर से बिलोंग करता है, सच दैट कि आप कोई भी ए उठाओ, ए कोई भी रियल नंबर हो सकता है, उस नंबर को जीरो में ऐड करो या जीरो प्लस ए करो, मैटर नहीं करता, रिजल्ट जो है वो ए ही आएगा, जीरो को फर्क पैदा नहीं करेगा। तो उसको आप कहोगे आइडेंटिटी, लेकिन किस रिस्पेक्ट से, एडिटिव मतलब एडिशन के रिस्पेक्ट से। इसी तरह मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट से भी आप पढ़ोगे। दूसरा जो है वो इनवर्स लॉ है। अच्छा, इनवर्स क्या होता है? इनवर्स बेसिकली होता है, फॉर एग्जांपल अगर एक नंबर आपने ए पिक किया रियल नंबर में से, ठीक है, आपने किधर लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल ये ए आपने पिक किया, for all a belongs to real number, मतलब कोई भी ए आप रियल नंबर में पिक कर लो, अगर आप उस ए को किसी ऐसे नंबर में ऐड करो कि रिजल्ट में आपके पास क्या आ जाए, जीरो आ जाए, मतलब आइडेंटिटी आ जाए, तो उसको आप इनवर्स कहते हो कि मैं ए को किसी ऐसे नंबर में ऐड करूं कि रिजल्ट में मेरे पास क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो जिस नंबर में मैंने ऐड किया होगा उसको आप क्या बोलते हो, इनवर्स बोलते हो।
तो जैसे ए बिलोंग कर रहा है रियल नंबर में से, तो इसका इनवर्स क्या होता है, there exist minus a. Real number में से आप कोई भी नंबर उठा लो, फॉर एग्जांपल टू उठाओ, तो अगर रियल नंबर में टू मौजूद है तो उसी रियल नंबर में माइनस टू मौजूद भी है, सच दैट कि जब मैं टू को माइनस टू में ऐड करूंगा रिजल्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये मैंने स्पेसिफिक एग्जाम्पल दी है, बुक में जनरलाइज ये बात डिस्कस की हुई है कि आपने ए उठाया रियल नंबर में से, माइनस ए जो है वो भी रियल नंबर से बिलोंग कर रहा होगा, सच दैट कि आप ए और माइनस ए को ऐड करोगे तो रिजल्ट जीरो हो जाएगा। तो ये जो पांच प्रॉपर्टी पढ़ी है सेम ये मल्टीप्लिकेशन के लिए भी है कि आपने दो नंबर उठाए, मल्टीप्लाई किया, रिजल्ट रियल नंबर में से आ रहा है। फिर एसोसिएटिव लॉ भी है, फिर कम्यूटेटिव है, फिर इसी तरह आइडेंटिटी जो है वो वन होती है with respect to multiplication, such that कि आप किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है वो क्या लिखा हुआ है, for all a belongs to real number, लेकिन ए जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तभी मैं कहता हूँ कि रियल नंबर जो है वो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई नहीं करते। अगर रियल नंबर में से आप जीरो निकाल दो फिर वो उसको सेटिस्फाई करेंगे, लेकिन ऑब्वियसली रियल नंबर में जीरो निकाल तो नहीं सकते ना। तो real number as a set अगर आप कंसीडर करो तो उसमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई नहीं करते, क्योंकि जीरो मसला करता है, क्योंकि जीरो का इनवर्स क्या होगा, one upon zero multiplicative inverse, और वन अपॉन जीरो एग्जिस्ट नहीं करता, one upon zero undefined form है। तो बहरहाल अगर आप जीरो को निकाल दोगे तो फिर जो भी ए आप पिक करोगे रियल नंबर में से उसका इनवर्स मौजूद होगा, सच दैट कि जब उस नंबर को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो जीरो के अलावा जितने भी रियल नंबर हैं उन सबके इनवर्स एग्जिस्ट करते हैं। मल्टीप्लिकेटिव निकालने का बड़ा अच्छा तरीका है, आप रेसिप्रोकल करो, टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वन अपॉन टू, थ्री का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वन अपॉन थ्री। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है। डिस्ट्रीब्यूटिव को पढ़ने का तरीका ये होता है कि देखो बाहर मल्टीप्लिकेशन है, अंदर एडिशन है, तो इसको आप बोलोगे distributive law of multiplication over addition. जो पहले लिखा हुआ है उसको आप बोलते हो, पहले लिखते हो यहाँ पे, और ओवर के बाद वो चीज आती है जो अंदर मौजूद है। तो distributive law of multiplication over addition. तो A B plus A C आप बचपन से करते हुए आ रहे हो। इसी तरह इसको आप कहते हो लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिविटी, मतलब ए जो है वो लेफ्ट पे है। अगर ए को आप राइट पे भी ले आओ, मतलब B plus C multiply A, तब भी यही चीज होगी, कोई फर्क नहीं होगा। तो ए लेफ्ट पे भी हो सकता है, ए राइट पे भी हो सकता है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, distributive law of multiplication over addition है, लेकिन ऐसा आपने नहीं पढ़ा होगा कि डिस्ट्रीब्यूटिव, आप ये समझ लो distributive law of addition over multiplication, ऐसा कुछ नहीं होता कि आप इसको लिखो ए प्लस बी ये बराबर होगा ए प्लस सी के, ऐसा कुछ आपको नजर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये एग्जिस्ट नहीं करता, ये चीज़ें आपस में बराबर नहीं है। यकीन नहीं आता तो आप नंबर पिक कर लो, फॉर एग्जांपल ए आप वन ले लो, बी को आप टू ले लो, सी को थ्री ले लो, तो टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स होता है, सिक्स को वन में ऐड करो सेवन आएगा, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड सेवन है, राइट हैंड साइड पे A plus B, A one है, बी टू है, तो ये थ्री हो जाएगा, ए प्लस सी क्या होगा, फोर हो जाएगा, थ्री फोर ट्वेल्व होता है। तो ये चीज़ तो कभी भी बराबर नहीं होती, तो ये चीज़ बराबर नहीं है, लेकिन distributive law of multiplication over addition मौजूद है। फिर डिफरेंस देख लेना यार, कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है। क्वोशेंट आप डिवीजन को कह रहे होते हो, ये बेसिक बातें आप पढ़ लेना। अच्छा, जुमला लिखा हुआ है आर पॉजिटिव, मतलब जो पॉजिटिव रियल नंबर है ये क्लोज है with respect to addition, multiplication and division, but not close with respect to subtraction. क्योंकि जब कोई दो पॉजिटिव रियल नंबर उठाओगे और सब्ट्रैक्ट करोगे तो रिजल्ट नेगेटिव आ सकता है। फॉर एग्जांपल आपने टू उठाया और फाइव उठाया, टू और फाइव दोनों पॉजिटिव रियल नंबर है, सब्ट्रैक्ट करोगे आंसर माइनस थ्री आएगा, और minus three positive real number नहीं है। तो दैट्स वाई जो पॉजिटिव रियल नंबर का सेट है वो क्लोज है with respect to addition, multiplication, division है। आप किसी भी दो पॉजिटिव रियल नंबर को मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, ऐड करो, रिजल्ट पॉजिटिव रियल नंबर ही आएगा, लेकिन सब्ट्रैक्ट नहीं करना। इसी तरह नेगेटिव जो रियल नंबर है वो क्लोज है विद रिस्पेक्ट टू एडिशन, कि कोई भी दो नेगेटिव नंबर को ऐड करते हो रिजल्ट में नेगेटिव ही आता है। लेकिन अगर दो नेगेटिव नंबर को मल्टीप्लाई करोगे, दो नेगेटिव नंबर को डिवाइड करोगे या दो नेगेटिव नंबर को सब्ट्रैक्ट करोगे तो पॉजिटिव आ जाता है। दैट्स वाई जो नेगेटिव रियल नंबर है वो क्लोज है विद रिस्पेक्ट टू एडिशन, लेकिन बाकी ऑपरेशन के रिस्पेक्ट से क्लोज नहीं है। अच्छा, उसके बाद ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं इक्वालिटी की, प्रॉपर्टीज़ हैं जो आप लोगों ने करते हुए आ रहे हो लेकिन अभी उनके नाम आपने देखे हैं। फॉर एग्जांपल रिफ्लेक्सिव लॉ किसको कहते हैं कि फॉर एग्जांपल आपने कोई भी नंबर उठाया ना, वो नंबर अपने बराबर है। अब ये कोई इतना मजे की चीज़ नहीं है लेकिन है ये कि for all a belongs to real number, कोई भी आपने रियल नंबर उठाया वो ए जो है वो अपने बराबर होगा, इसको आप कहोगे रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्शन मतलब बेसिकली आप कंसीडर कर सकते हो यहाँ पे। अच्छा, फिर है सिमेट्रिक लॉ। सिमेट्रिक लॉ क्या होता है कि अगर आपने ए उठाया, ए अगर बी के बराबर है तो बी भी ए के बराबर है। मतलब कोई भी आपने दो नंबर उठाया, अगर वो दो नंबर आपस में बराबर है तो मैटर नहीं करता, आप ए इक्वल टू बी कहो या बी इक्वल टू ए करो, बात एक ही है। ट्रांजिटिव क्या होता है कि अगर ए बराबर है बी के, बी बराबर है सी के, तो अल्टीमेटली ए जो है वो बराबर हो जाएगा सी के। ये आप लोग मेरे ख्याल में बचपन से बात सुनते हुए आ रहे हो, इसका नाम भी याद कर लो, आगे जाके एक्सरसाइज में एमसीक्यूज में इस लेवल पे तो नहीं पूछते लेकिन ई कैट लेवल पे पूछ लेते हैं transitive property. अच्छा, उसके बाद कुछ बेसिक बातें देख लेना, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं बता रहा हूँ जो मुश्किल लग सकती हैं आपको, ये तो खैर फिर मुश्किल चीज़ें नहीं हैं। अच्छा, फिर addition property, addition property यार सिंपल ये होती है कि जैसे आप दोनों तरफ कोई नंबर ऐड करवाते हो ना, ये वो चीज़ है कि अगर आपके पास ए बराबर है बी के तो दोनों तरफ आप सी ऐड करवाओ, मतलब इधर भी सी ऐड करवा दो, इधर भी सी ऐड करवा दो, तो अब भी वो इक्वल होंगे कि A plus C B plus C, दोनों तरफ आपने सी ऐड किया अभी भी वो इक्वल होंगे आपस में। तो ये तो ये भी काम करते हुए आ रहे हो। सेम मल्टीप्लिकेशन में भी होता है कि अगर ए और बी बराबर है तो दोनों तरफ आप किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो, इक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसे ए को सी से करो, बी को सी से करो, कोई फर्क नहीं है। फिर ये cancellation property होती है, जैसे आपने ये पढ़ा है ना ए प्लस सी बराबर है बी प्लस सी के, तो आप क्या कर सकते हो, दोनों तरफ कैंसिल कर सकते हो ना सी को, तो रिजल्ट किसके बराबर होगा, ए इक्वल टू बी के। मतलब जो आप एडिशन में आप यहाँ से इस तरह गए थे, कैंसिलेशन में इस तरह यूं जाओगे आप कि अगर आपके पास A plus C B plus C बराबर था, सी से सी कैंसिल करो, ए बराबर हो जाएगा बी के, तो राइट लेफ्ट का उन्होंने लिखा हुआ है। इसी तरह cancellation property जो है ये मल्टीप्लिकेशन भी है, इसको कहते हैं फैक्टर कैंसिलेशन, कि दोनों तरफ आपको ए नजर आ रहा है, ए को ए से कैंसिल करो, रिजल्ट क्या हो जाएगा, बी बराबर हो जाएगा सी के। बस ध्यान रखना ए जीरो नहीं हो सकता।
जब आ, जिस दोनों तरफ आप जीरो से मल्टीप्लाई नहीं करवा सकते, ये जहन में रखो। जब भी आप मल्टीप्लाई करवाते हो दोनों तरफ तो जीरो से नहीं करवाते आप, आप हमेशा अदर देन नॉन जीरो करवा रहे होते हो, ठीक है। और cancellation property में मसला ये होता है कि जब दोनों तरफ आप कैंसिल करते हो ना, तो ये जैसे आपके सामने लिखा हुआ है ना ए बी बराबर है ए सी के, दोनों तरफ आपने ए को कैंसिल कर दिया, तो ये ए कैंसिल होता कैसे है? आप बेसिकली प्रॉपर टर्मिनोलॉजी होती है कि आप लेफ्ट हैंड साइड को भी ए से डिवाइड कर दो, राइट हैंड साइड को भी ए से डिवाइड कर दो। ये असल कॉन्सेप्ट होता है कि मैंने इस वाली साइड को ए से डिवाइड किया तो ए से ए कैंसिल, यहाँ पे बी बच गया। इस तरह इस वाली साइड को भी ए से डिवाइड किया, ए से ए कैंसिल, सी बच गया। तो अगर आप जीरो से डिवाइड कर ही नहीं सकते, तो दैट्स वाई अगर दोनों तरफ ए जीरो है, यहाँ भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो अब आप जीरो को कैंसिल नहीं कर सकते। क्यों? कैंसिल का मतलब आपने दोनों तरफ जीरो से डिवाइड किया है और मैथ में आप जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। That's why A equal A zero पे वैलिड नहीं है, तभी उन्होंने लिखा हुआ है A not equal to zero. उसके बाद यार ये बेसिक बात है मल्टीप्लिकेशन विद जीरो के, फॉर एग्जाम्पल ए कोई भी नॉन जीरो नंबर है, उससे आपने जीरो को मल्टीप्लाई किया तो रिजल्ट जीरो आ जाएगा। जो आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो, जीरो से जब भी किसी नंबर को मल्टीप्लाई करते हो तो वह नंबर जीरो हो जाता है। फिर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आप पढ़ते थे कि जब दो चीज़ों का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है तो या तो ए जीरो है या बी जीरो है। तो ये बेसिक सी बातें हैं, ए प्लस बी जीरो है तो ए बराबर होगा माइनस बी के, इस तरह आप कर सकते हो। तो ये कुछ देख लेना। फिर एक और टॉपिक जो है वो है Inequality की प्रॉपर्टीज, उस पर ज़रा हम आ जाते हैं, ये अगले पेज पर मिलेगा। इसको ऑर्डर रिलेशन कहते हैं। अभी जो आप जितने लॉ पढ़ते हुए आ रहे हो ना, वो प्रॉपर्टीज थी इक्वालिटी के दरमियान में इक्वल होता था। अब है लेस देन और ग्रेटर देन, जिसको Inequality आप कह रहे होते हो। तो ज़रा इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले जो मैं बताने वाली चीज़ है ना वो आ, मैं बताता हूँ आपको। ये पहले वाली चीज़ देख लेना यार, आ, यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ। ये ट्राइकोटोमी जो लॉ है ना, ये ये होता है कि जब आप किसी भी दो नंबर को पिक करते हो, या तो फॉर एग्जांपल पहले नंबर के रिस्पेक्ट से बात करते हैं, एक रिस्पेक्ट से, या तो ए बी से कम होगा, या ए बी के बराबर होगा, या ए जो है वो बी से ग्रेटर होगा। यही रिलेशन होता है और कोई रिलेशन नहीं होता, ठीक है। तीन ही किस्म के रिलेशन हो सकते हैं। फिर एक और प्रॉपर्टी होती है, इसको आप कहते हो transitive property. Transitive property ये होती है, जैसे आपने इक्वालिटी में पढ़ा था कि अगर ए बी से लेस है, बी सी से लेस है, तो अल्टीमेटली ए जो है वो लेस हो जाएगा सी से। और उल्टा भी कर सकते हो, अगर ए ग्रेटर है बी से, बी ग्रेटर है सी से, तो ए ग्रेटर हो जाएगा सी से। तो ये बाकी देख लेना। addition property क्या होती है, जैसे आप दोनों तरफ सी ऐड करते थे इक्वालिटी में, इसी तरह Inequality में भी ऐड कर सकते हो। अगर ए बी से लेस है तो दोनों तरफ अगर आप सी ऐड करवाओगे, अभी भी ए प्लस सी लेस हो जाएगा बी प्लस सी के। और अगर ए ग्रेटर है बी के, तो जब आप प्लस सी दोनों तरफ ऐड करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ए प्लस सी ग्रेटर हो जाएगा बी प्लस सी के। मल्टीप्लीकेशन में आप मल्टीप्लाई करोगे, लेकिन मल्टीप्लाई में एक बात का ध्यान रखना कि जो सी है ना वो मैटर करता है, क्योंकि याद रखो जब भी कोई Inequality लिखी हुई है ना, जैसे आपके पास लिखा हुआ है A is less than B, अगर आप इसको किसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हो तो Inequality पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये जो लेस देन वाली Inequality ऐसी रहेगी। लेकिन अगर आपने नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया अब फर्क पड़ जाएगा। क्यों फर्क पड़ता है? फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने लिखूं one is less than two, बिल्कुल सही बात है। अगर मैं इस Inequality को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना चाह रहा हूँ, मैं फॉर एग्जाम्पल इसको टू से मल्टीप्लाई करता हूँ दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा two is less than four, बिल्कुल सही बात है, टू लेस होता है फोर से। लेकिन अगर मैं नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करूँ, फॉर एग्जाम्पल इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ माइनस टू से, ये हो जाएगा minus two is less than minus four. ये स्टेटमेंट आपकी गलत है, माइनस टू माइनस फोर से कम नहीं होता। आपको पता है नेगेटिव नंबर जितना आपको दिखने में छोटा लगता है उतना वो बड़ा है। माइनस फोर एक छोटा है, माइनस टू बड़ा है, तो minus two is not less than minus four. तो दैट्स वाई जब आप माइनस से मल्टीप्लाई करते हो ना Inequality में, मल्टीप्लाई या डिवाइड कर रहे होते हो, तो फिर आपको साइन चेंज करना पड़ता है। अगर साइन इस तरह लेस देन का था तो अब आपको ग्रेटर देन का डालना पड़ता है। अब स्टेटमेंट आपकी ठीक होगी कि minus two is greater than minus four. तो ये चीज़ लिखी हुई है कि अगर ए लेस देन बी है और सी पॉजिटिव है, मतलब जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो वो पॉजिटिव है, तो Inequality यही रहेगी, आप बोलोगे A C is less than B C. लेकिन अगर सी लेस देन जीरो है, मतलब नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो आप ये Inequality का जो साइन है ना, ये आपको यहाँ पे चेंज करना पड़ जाएगा। तो इस चीज़ का बस ध्यान रखना। अच्छा जी, उसके बाद cancellation property है इसकी या नहीं? इसकी cancellation property भी होती है Inequality की, कि जैसे आपने ये लिखा हुआ हो ना ये चीज़, तो Inequality में आप सी को सी से कैंसिल कर दो, A is less than B आ जाएगा। तो ये cancellation property भी होती है Inequality की, इन्होंने शायद मेंशन नहीं की हुई। अच्छा, इधर लिखा हुआ अगर ए ग्रेटर देन जीरो है और बी लेस देन जीरो है तो definitely A B less than zero होगा, क्योंकि देखो ए पॉजिटिव है बी नेगेटिव है, तो जब मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट नेगेटिव आएगा, मतलब लेस देन जीरो होगा। इसी तरह अगर ए भी नेगेटिव है बी भी नेगेटिव है, मतलब दोनों नेगेटिव है, तो उनका प्रोडक्ट क्या होगा, पॉजिटिव, तो आप लिख सकते हो A B is greater than zero. अच्छा जी, फिर डेंसिटी प्रॉपर्टी होती है। डेंसिटी प्रॉपर्टी ये कि बच्चों कोई भी दो रियल नंबर पिक कर लो, फॉर एग्जांपल रियल नंबर में रैशनल इरेशनल दोनों आ जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल आपने एक नंबर पिक किया पाई, मैं बता देता हूँ, फॉर एग्जांपल आपने एक नंबर पिक किया पाई और एक और नंबर पिक कर लेते हैं फॉर एग्जांपल फोर। एक मैंने इरेशनल पिक किया, एक मैंने रैशनल पिक कर लिया, तो ये दो रियल नंबर आपने पिक कर लिए। तो इन दो रियल नंबर के दरमियान एक एग्जिस्ट करेगा क्यों, और सच दैट जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं वो डिस्कस कर रहे हैं A is less than B, A is greater than B करके भी आप डेंसिटी प्रॉपर्टी लिख सकते हो, बस ये उल्टा हो जाएगा फिर ये। तो for example pi is less than four, ठीक है, तो इन दो रियल नंबर के दरमियान देयर एग्जिस्ट क्यू जो कि एक रैशनल होगा, सच दैट कि क्यू जो है वो पाई से बड़ा होगा और फोर से छोटा होगा। तो ये प्रॉपर्टी सेंस भी बनाती है। फॉर एग्जाम्पल मैं इन दोनों के दरमियान एक नंबर लिख सकता हूँ थ्री पॉइंट फाइव, सच दैट कि 3.5 जो है वो पाई से ग्रेटर है जबकि फोर से कम है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, कोई इशू नहीं है इसके अंदर। और इसको उल्टा भी कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल आप बोल दो कि ग्रेटर वाली बात करते हैं, four is greater than pi, ठीक है, तो फोर और पाई इन दोनों के दरमियान अगेन वही बात के एग्जिस्ट करता है एक नंबर सच दैट कि 3.5 जो है, इस तरह भी आप लिख सकते हो ना इस प्रॉपर्टी को, इसको पढ़ोगे इस तरह कि 4 is greater than 3.5 और 3.5 ग्रेटर होता है पाई से, तो एक ही बात है, आप इस तरह लिख सकते हो इसको भी। तो ग्रेटर के साथ भी आप डेंसिटी प्रॉपर्टी बता सकते हो, लेस के साथ भी बता सकते हो। कहने का मतलब ये कि between any two real number there exist a rational number, किसी भी दो रियल नंबर के दरमियान लाजमी एक रैशनल नंबर एग्जिस्ट करेगा, ये बात है सर। आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी ये होती है कि फॉर एग्जांपल आपने कोई दो नंबर उठाया, फॉर एग्जांपल ए और बी पॉजिटिव रियल नंबर कोई भी दो हैं, such that A is less than B. For example आपने नंबर उठाया टू, आपने नंबर उठाया फोर, दोनों पॉजिटिव रियल नंबर है, two is less than four, two is greater than four करके भी आप आर्शिमीडियन प्रॉपर्टी बता सकते हो। तो फिर यहाँ पे एक एग्जिस्ट करेगा एन सच दैट कि जब आप उस एन को इस मल्टीप्लाई करवाओगे टू से तो Inequality का साइन चेंज हो जाएगा। लाजमी एक एन ऐसा एग्जिस्ट करेगा जब जिसको आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तो Inequality साइन चेंज हो जाएगा। आपको पता है ऐसे बहुत से एग्जिस्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल टू को आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, तो सिक्स डेफिनेटली ग्रेटर देन फोर होता है। तो अगर a is less than B है तो एक एन एग्जिस्ट करेगा जो कि बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर से, सच दैट कि जब उस एन को आप मल्टीप्लाई करोगे ए से तो अब Inequality चेंज हो जाएगी, वो ग्रेटर हो जाएगी। जो मैंने आपको करके बताया कि टू लेस देन फोर है तो आप फॉर एग्जांपल इसको थ्री से मल्टीप्लाई करोगे पहली वाली चीज़ को, तो अब Inequality आपकी चेंज हो जाएगी। इसको आप आर्शिमीडियन प्रॉपर्टी कहते हो। और आखिरी जो है यार उसकी कोई इतनी सेंस नहीं है। For example x less than y है, z जो है वो लेस देन टी है, तो मतलब x जो है वो y से छोटा है, z जो है वो t से छोटा है। तो अगर मैं आपको बोलूं x प्लस जेड और y प्लस टी में क्या रिलेशन है, तो डेफिनेटली लेस देन का रिलेशन होगा। क्यों? क्योंकि भाई आपको पता है x क्वांटिटी y से छोटी है, z क्वांटिटी t से छोटी है, मतलब x और z ये छोटे हैं और y और t ये बड़े हैं। तो जब x प्लस जेड को ऐड करोगे और y प्लस टी को ऐड करोगे, definitely y plus t greater होगा और x प्लस जेड छोटा होगा। और सेम चीज़ मल्टीप्लीकेशन में भी आप कर सकते हो कि अगर x लेस देन y है, z लेस देन t है, तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे डेफिनेटली x और z छोटे नंबर है, जब आप मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट भी छोटा आएगा, और y और t बड़े नंबर है, मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट बड़ा आएगा। तो ये बच्चों थ्योरी हमने थोड़ी देख ली है। अच्छा, आप जरा 2.1 पे आओ। 2.1 पे लिखा हुआ है every whole number is a rational number. तो ये बात बिल्कुल ठीक है या नहीं है? हर होल नंबर रैशनल बिल्कुल होता है, क्योंकि रैशनल नंबर वो होते हैं जिनको फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो, तो हर होल नंबर को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो। फिर लिखा हुआ है every natural number is an irrational number. नहीं, क्यों नहीं? नहीं आ, क्यों मैं इसको फॉल्स कह रहा हूँ? क्योंकि देखो नेचुरल नंबर जो है वो रैशनल होता है, क्योंकि हर नेचुरल नंबर को आप फ्रैक्शन में लिख सकते हो, और अगर नेचुरल नंबर को फ्रैक्शन में लिख सकते हो तो वो इरेशनल नंबर तो हो ही नहीं सकता। बाकी आप देख लें, मैंने चैनल पे बताया हुआ रैशनल इरेशनल क्या होता है। Every integer is a rational number, बिल्कुल ठीक बात है, जो भी इंटीजर है फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो तो वो रैशनल है। देखो इंटीजर हो गए, नेचुरल नंबर हो गए, होल नंबर हो गए, ये सब रैशनल नंबर होते हैं, ठीक है। Every rational number is an integer, ये गलत बात है, क्योंकि रैशनल नंबर एक बहुत बड़ा सेट है, उसमें इंटीजर कवर होते हैं लेकिन इंटीजर के अलावा भी नंबर होते हैं। तो every rational number is not a integer. For example rational number two upon four, और टू अपॉन फोर एक रैशनल नंबर है लेकिन वो इंटीजर तो नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। फाइव में लिखा हुआ है every real number is a rational number, again गलत बात है, क्योंकि रियल नंबर में सिर्फ रैशनल नहीं आते, रियल नंबर में इरेशनल भी आते हैं। तो हर रियल नंबर रैशनल नहीं हो सकता, क्योंकि कुछ रियल नंबर में इरेशनल भी हैं, तो वो कैसे रैशनल के बराबर हो सकते हैं। हाँ, ये स्टेटमेंट हो सकती है every rational number is a real number, ये बोल सकते हो, लेकिन एवरी रियल नंबर रैशनल नहीं होता, क्योंकि रियल नंबर में इरेशनल भी आते हैं।
अच्छा, ये जो अजीब सा सिंबल लिखा हुआ था इन्होंने, ये मैंने गाइड में देखा था, गाइड में इसकी जगह आई लिखा हुआ था, तो मैं आई ही ट्रीट करता हूँ, वरना इसकी सेंस नहीं बन रही, पता नहीं क्या लिखा हुआ है इन्होंने। तो इसको हम ट्रीट करते हैं, यहाँ भी नजर आएगा, नीचे भी आपको ये यू नजर आ रहा है, तो कंसीडर कर लो ये आई है। आई मतलब इरेशनल। शुरू में अगर आप चैप्टर नंबर वन में जाओगे ना, चैप्टर नंबर वन में सब चीज़ें मेंशन हुई हुई हैं कि कौन से किसको क्या क्या नाम आप देते हो, ये है। तो इसमें आई जो है वो रिप्रेजेंट करता है इरेशनल को। बाकी भी सिंबल आप लोगों को याद होने चाहिए। लिखा हुआ है integer is sorry irrational is close with respect to subtraction. देखो याद रखो जो जो इरेशनल है ना वो किसी की भी रिस्पेक्ट से क्लोज नहीं होते। आप बोलते हो एडिशन के रिस्पेक्ट से नहीं होते, क्यों? फॉर एग्जाम्पल आप रूट सिक्स को ऐड करवाओ माइनस रूट सिक्स में, अब देखो root six irrational minus root six irrational, जब आप ऐड करवा रहे हो रिजल्ट जीरो आ रहा है, तो जीरो तो इरेशनल नहीं होता। तो क्लोजर प्रॉपर्टी क्या है कि जब दो एलिमेंट को ऐड करोगे तो रिजल्ट भी उसी सेट के अंदर से आना चाहिए, तो जीरो कोई इरेशनल तो नहीं है। दैट्स वाई आप ये बोल सकते हो integer is not close subtraction. हाँ, तो एक प्रॉब्लम हो गई थी। अच्छा क्या कहते हैं, मैं आप लोगों को बता रहा था कि जो इरेशनल है ना वो किसी भी रिस्पेक्ट से क्लोज नहीं है। अगर आप दो इरेशनल नंबर को ऐड करते हो रिजल्ट में इरेशनल नहीं आ सकता, मतलब आ भी सकता है लेकिन कुछ सिचुएशन में नहीं भी आ सकता, तो दैट्स वाई आप ये तो नहीं बोल सकते कि वो क्लोज है। इसी तरह फॉर एग्जाम्पल आप रूट सिक्स और रूट सिक्स इन दो इरेशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट करवाओ तब जीरो आ रहा है, अगेन सब्ट्रैक्शन के हिसाब से भी नहीं है। इसी तरह रूट सिक्स और रूट सिक्स इनको डिवाइड करवाओ, रिजल्ट में वन आएगा, वन इरेशनल नहीं है। इसी तरह रूट सिक्स और रूट सिक्स को मल्टीप्लाई करो, रिजल्ट में सिक्स आएगा, सिक्स भी एक इरेशनल नहीं है। तो इस तरह की बेहद एग्जाम्पल है जिसमें आप ये कंक्लूजन निकाल सकते हो कि इरेशनल जो है वो किसी भी रिस्पेक्ट से क्लोज नहीं है। अच्छा, तो नीचे लिखा हुआ ना I is close with respect to division, ये भी गलत बात हो जाएगी, फिर वो तो चलो बाद में देखते हैं। अच्छा, सेवन में लिखा हुआ है integer is close with respect to division. भाई इंटीजर क्लोज नहीं है, क्यों? किसी भी आप दो इंटीजर को डिवाइड करते हो रिजल्ट में इंटीजर नहीं आता। फॉर एग्जाम्पल आपने टू और थ्री, टू और थ्री दोनों इंटीजर है, डिवाइड करो टू अपॉन थ्री आएगा, टू अपॉन थ्री कोई इंटीजर नहीं है, तो फॉल्स स्टेटमेंट है। ये तो मैंने आपको बता दिया, तो फॉल्स ही है। फिर नाइन में लिखा हुआ है division is commutative in irrational, ये भी गलत बात है। डिवीजन किसी में भी कम्यूटेटिव नहीं होती, जो आपने ऑपरेशन देखे हुए ना, डिवीजन जो है वो कम्यूटेटिव, रैशनल नंबर ले लो, रियल नंबर ले लो, फर्क पड़ता है। क्यों? फॉर एग्जाम्पल आप टू डिवाइड बाई थ्री करो या सॉरी टू डिवाइडेड बाई फोर करो या फोर डिवाइड बाई टू करो, दोनों अलग चीज़ें हैं। इसी तरह इरेशनल के अंदर अगर फिलहाल आ जाओ जिसकी उन्होंने बात की है, आप रूट सिक्स को डिवाइड करो रूट थ्री से या रूट थ्री को डिवाइड करो रूट सिक्स से, दोनों अलग चीज़ें, तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती। टेन में लिखा हुआ there is is an inverse element for subtraction. देखो इंटीजर जो इरेशनल है ना वो तो क्लोज ही नहीं होते और आइडेंटिटी तो हो ही नहीं सकती, तो इनवर्स की तो बात ही बाद में करेंगे। सब इनवर्स के लिए तो बेसिक बात है आइडेंटिटी होनी चाहिए। इरेशनल के अंदर कोई भी आइडेंटिटी नहीं है, तो दैट्स वाई इनवर्स तो उनका एग्जिस्ट ही नहीं करता, इनवर्स तक तो बात पहुंचती नहीं है। इरेशनल के अंदर with respect to positive, with respect to multiplication identity zero one वो इरेशनल के अंदर है ही नहीं। विद रिस्पेक्ट टू सब्ट्रैक्शन अगर आप बात करो ना तो आइडेंटिटी थोड़ी खतरे में पड़ जाती है। क्यों मैं कह रहा हूँ? फॉर एग्जाम्पल अगर आप टू में टू से जीरो सब्ट्रैक्ट करवाओ तो टू को कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर टू ही आता है। तो आप कह सकते हो कि सब्ट्रैक्शन के लिए आइडेंटिटी जीरो है, लेकिन इसको आप कह सकते हो कि यार ये राइट आइडेंटिटी है, लेफ्ट में काम नहीं करेगी, क्योंकि अगर आप जीरो माइनस टू करोगे तो अब आंसर माइनस टू आएगा, वो चेंज हो जाएगा। मतलब पहले नंबर टू था, अब माइनस टू कर दिया आपने। आइडेंटिटी में तो होता है ना, सब नंबर चेंज नहीं होना चाहिए। तो ऊपर तो सही बात है, टू को आपने जब माइनस किया जीरो से तो नंबर टू अपनी जगह पे रहा, लेकिन नीचे जब आपने जीरो माइनस टू किया, अब टू जो है बेचारा चेंज होकर माइनस टू हो गया है वो। तो अगर आप ये स्टेटमेंट देना चाह रहे हो कि सब्ट्रैक्शन के हिसाब से आइडेंटिटी क्या है, तो आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती नहीं है। लेकिन अगर आप स्ट्रिक्टली बात करो, मतलब थोड़ा ज़बरदस्ती चाह रहे हो कि आइडेंटिटी एग्जिस्ट करे, तो आप ये कह सकते हो कि राइट आइडेंटिटी है जीरो, लेकिन वो काम नहीं करेगी आपकी, ठीक है। तो सब्ट्रैक्शन तो वैसे भी अजीब सा है, और दूसरी बात इरेशनल में तो वैसे ही नंबर जीरो वन ये तो इरेशनल में आते ही नहीं है, तो दैट्स वाई आइडेंटिटी नहीं है तो इनवर्स कैसे एग्जिस्ट करेगा उसका। फिर टू में लिखा हुआ है नेम द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज। सबसे पहले लिखा हुआ है every real number is either a positive, zero और नेगेटिव। अच्छा, ये trichotomy property ही होती है, ये जो स्टेटमेंट है ट्राइकोटोमी भी आती है। आपने ट्राइकोटोमी ये देखी होगी ना कि A is less than B या ए बराबर है बी के, ए ग्रेटर है बी के। तो कंसीडर कर लो बी जीरो है, फॉर एग्जाम्पल कंसीडर कर लो जो दूसरा नंबर है वो जीरो है, तो आप क्या बोल सकते हो ए is less than zero और A is equal to zero और A is greater than zero, मतलब ए नेगेटिव होगा या ए बराबर होगा या ए पॉजिटिव होगा। तो ये किसी भी दो नंबर में आ, कोई भी आप रियल नंबर उठा रहे हो तो उसमें आपको ये दो ही किस्म के ऑप्शन, तीन किस्म के ऑप्शन नजर आते हैं कि या तो वो नंबर जीरो होगा, या वो नंबर ग्रेटर देन जीरो होगा मतलब पॉजिटिव होगा, या वो नंबर लेस देन जीरो होगा नेगेटिव होगा। तो ट्राइकोटोमी में ये भी आप कह सकते हो और ये पार्ट वन जो लिखा हुआ है ये भी आप कह सकते हो, दोनों इसी में आ जाती हैं। पार्ट टू में लिखा हुआ है between any two real number A and B there is a rational number. ये आपने अभी पढ़ा था डेंसिटी, ये जो ऊपर आपने पढ़ी है बात, ठीक है। पार्ट थ्री में लिखा हुआ है for any two positive real number A and B there is a natural number, ये आपने पढ़ा था, ये तो आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी है। पार्ट फोर में लिखा हुआ है seventeen is greater than eight implies that sixty eight is greater than thirty two. देखो seventeen is greater than eight, जब आपके पास दो Inequality लिखी हो, एक ये लिखी हुई है एक ये लिखी हुई है, इसका मतलब दो काम हुए होते हैं, या तो आपने दोनों तरफ को नंबर ऐड करवाया हुआ होता है या आपने दोनों तरफ को नंबर मल्टीप्लाई करवाया हुआ होता है, या कैंसिलेशन भी होती है, लेकिन वो आप देख लो ना, जब नंबर बड़े हो रहे हैं तो इसका मतलब कैंसिल तो नहीं हुआ होगा ना, कुछ ऐड या मल्टीप्लाई किया होगा। अब अगर आप देखो बड़े होने की टेंडेंसी कितनी है, seventeen is greater than eight, अब sixty eight is greater than thirty two, मतलब नंबर काफी बड़े हो गए हैं, इसका मतलब एडिशन इतना नहीं आपको नजर आएगी, मल्टीप्लिकेशन नजर आ रही होगी। तो आप चेक कर लेना, जरूर मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी लगी होगी जो Inequality की होती है, जो आपने क्या पढ़ी थी, क्या नाम था उसका, आ, ये ऊपर लिखिए मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी ऑफ Inequality. तो बेसिकली आपने किया क्या है, 17 को बच्चों आपने 4 से मल्टी, दोनों तरफ Inequality को 4 से मल्टीप्लाई किया है, 17 को 4 से करो 68, 8 को 4 से करो 32, तो ये प्रॉपर्टीज पे लगी है।
पार्ट 5 में लिखा हुआ है ए इज, ये तो transitive property है ना। पार्ट 6 में लिखा हुआ है, ये इसको क्या बोलोगे, ये क्लोजर प्रॉपर्टी है। Closure property with respect to multiplication के दो नंबर उठाओ, उनको आपस में मल्टीप्लाई करो, रिजल्ट भी रियल आता है। अच्छा, 3 में आपके पास कुछ फ्रैक्शंस है बच्चों, इन फ्रैक्शंस को आपने ऐड सब्ट्रैक्ट करना है, कहीं मल्टीप्लाई करना है, कोई आ, मुश्किल बात नहीं है इसमें। अच्छा, मैं एक चीज़ बता दूं, फॉर एग्जांपल अगर आपने वन अपॉन फोर, मैं एक चीज़ बस बताना चाह रहा हूँ, वन अपॉन फोर और वन अपॉन सिक्स, इसको आपस में सब्ट्रैक्ट करवाना है। तो बचपन से ना हम एलसीएम लेते हुए आ रहे हैं, और एलसीएम थोड़े हम अजीब तरीके से लेते हैं। नॉर्मली जो एलसीएम का कॉन्सेप्ट बच्चों को पता है और जो मैंने भी अपनी वीडियो में बताया, वो हम इस तरह बताते हैं। वो हम ये बताते हैं कि फॉर एग्जांपल 4 और 6 का एलसीएम निकालो। अब एलसीएम निकालना तो आपको आता है ना, 4 और 6 का एलसीएम 12 होता है। 4 और 6 का एलसीएम कैसे निकालते थे, 4 और 6 को रखते थे और फिर वो डिवाइड करने लग जाते थे। जो फॉर एग्जांपल 2 से डिवाइड किया आपने तो ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, फिर 2 से डिवाइड किया 1 हो गया, 3 हो गया। अब आप 3 से डिवाइड करो, 1 1 आ गया पूरा, तो 2 2 ज़ा 4, 4 3 ज़ा 12। ये तो एलसीएम निकालने का तरीका था। फिर आप सिंप्लीफिकेशन कैसे करते थे, आप कहते थे कि 12 डिवाइडेड बाय 4 क्या होता है, 3, 3 को 1 से मल्टीप्लाई करो, मतलब इसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, इधर 3 आ जाएगा, दरमियान में माइनस, फिर 12 डिवाइडेड बाय 6, 2, 2 को इसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा। तो 3 माइनस 2 क्या होता है, 1, ये हो जाएगा 1 अपॉन ट्वेल्व। तो एक तो फ्रैक्शंस को सिंप्लीफाई करने का तरीका होता है, एलसीएम लो उसके बाद सिंप्लीफाई कर लो। एक और तरीका भी होता है जो एक अच्छा मेथड है, जो नॉर्मली आपको बचपन वाले लेवल पे या अभी अगर आप किसी बाहर के टीचर को देखो या किसी मतलब आप देखो तो आपको ऐसे मिलते हैं कि वो वाला, ये वाला तरीका बताते हैं। वो क्या कि मतलब एलसीएम लेने का ये मतलब ये कह लो कि इजी तरीका है। फॉर एग्जांपल कि अगर आपके पास लिखा है ना one upon four minus one upon six, आपने दो फ्रैक्शंस को सिंप्लीफाई करना है, तो बस आप इनके न्यूमरेटर सेम कर लो, सॉरी डिनोमिनेटर सेम कर लो। कैसे, फॉर एग्जाम्पल इसका डिनोमिनेटर 4 है, इसका 6 है, तो आप सेम कैसे करोगे, फोर को आप किससे मल्टीप्लाई करो और 6 को किससे मल्टीप्लाई करो, सेम आ जाए। भाई 4 को आप 3 से मल्टीप्लाई करो, मतलब इन 4 और 6 का एलसीएम 12 होता है ना, तो 4 को आप किससे मल्टीप्लाई करो, 3 से, और 6 को मल्टीप्लाई करो 2 से, तो ये दोनों सेम हो जाएंगे। तो आप क्या करो, पहली वाली फ्रैक्शन को 3 से मल्टीप्लाई डिवाइड करवाओ, ऊपर मल्टीप्लाई वाला 3 1 से मल्टीप्लाई करके 3 हो जाएगा, नीचे जो आपने 4 से 3 मल्टीप्लाई किया वो इसको 12 कर देगा। और इसको क्या करोगे आप, 12 चाहिए, आप क्या करो 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड करवाओ, तो नीचे 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड करो, ये 12 हो जाएगा। अब जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए, आप 12 लिखो और इनके न्यूमरेटर बस आपस में सब्ट्रैक्ट कर लो। तो ये जो काम किया था ना मैंने यहाँ पे 12 को 4 से डिवाइड किया था, 3 आया था, उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया था, इससे आप बच जाओगे। सिंपल आप डिनोमिनेटर सेम कर लो, उसके बाद नॉर्मल आप ऐड करो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो ये बातें आप लोग जहन में रखना। फिर 4 पे आज लिखा हुआ justify each of the following. अच्छा ये पेपर में आते नहीं है, ये कॉन्सेप्ट है प्योर, बस कॉन्सेप्ट की बातें चल रही हैं। अब इन सब पार्ट में आपको बताना है इसमें से कौन सा एक्सियोम लगा है। तो फॉर एग्जाम्पल पहले वाले पार्ट में देखो x प्लस फाइव बराबर था टू प्लस फाइव के, इंप्लाइज दैट x बराबर है 2 के, तो डेफिनेटली इसमें cancellation property लगी है। जो cancellation property आपने इक्वालिटी की पढ़ी थी ना, किधर थी, ये रही टर्म cancellation property. क्या आपके पास दोनों तरफ 5 आ रहा था, आपने 5 को 5 से कैंसिल किया, आंसर आ गया x इक्वल टू 2।
पार्ट नंबर टू में क्या लगा? पार्ट नंबर टू में बच्चों लगी है मल्टीप्लिकेटिव, इसको क्या बोलते हैं हम, आ, ये वाली प्रॉपर्टी थी मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी ऑफ इक्वालिटी। क्या आपने क्या किया, आपने दोनों तरफ एट से मल्टीप्लाई करवाया। तो पहली वाली चीज़ को आप एट से मल्टीप्लाई करो, एट डिवाइड बाय टू क्या होता है, फोर होता है। दूसरी वाली चीज़ को एट से मल्टीप्लाई करो, एट डिवाइड बाय फोर क्या होता है, टू होता है, टू मल्टीप्लाई थ्री यहाँ पे आ गया। तो दोनों तरफ आपने एट से मल्टीप्लाई करवा दिया। पार्ट नंबर थ्री में लिखा हुआ है अगर x प्लस फोर वाई के बराबर है, वाई सिक्स के बराबर है, तो x प्लस फोर सिक्स के बराबर है। इसको आप कहते हो transitive property. Transitive property होती है ना, हाँ, इक्वालिटी की transitive property, हाँ ये लिखी हुई है यहाँ पे कि अगर a बराबर है b के, b बराबर है c के, तो a बराबर होगा c के। तो वही चीज़ है कि a मतलब x प्लस फोर बराबर है y के, y बराबर है सिक्स के, तो अल्टीमेटली x प्लस फोर बराबर हो जाएगा सिक्स के। तो transitive property लगी है इक्वालिटी की। और जो पार्ट फोर है इसमें तो सिंपल मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है वो वाली प्रॉपर्टी है कि अगर एट को उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब वन अपॉन एट से, वन अपॉन एट को लिखने का एक और तरीका भी होता है एट की पावर माइनस वन, तो एट को अगर उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट में आइडेंटिटी मतलब वन आएगी। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी या लॉ बोल दो वो लगे इसके ऊपर। ठीक है बच्चों, तो ये 2.1 हमारी बस कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको बता दी है। बाकी यहाँ से जो पोर्शन है वो मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड किया हुआ है, कॉम्प्लेक्स नंबर का जो है, रियल नंबर की प्रॉपर्टीज और ये सब बातें मैंने अभी बता दी हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर का और जितनी चीज़ें हैं सब ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हैं two point two, two point four, two point two और टू पॉइंट थ्री में। तो मेरी तरफ से आप लोगों का फर्स्ट ईयर पूरा कंप्लीट हो गया है। अल्लाह हाफिज़।